तो इस वीडियो में हम एकसरसाइस 4.2 का जो कॉशन नमबर 1 जो आपके इस टेक्स्ट बुक में ऑप्शनल है तो उसको हम थोड़ा सा पढ़ने जा रहे हैं कई स्टुडेंट्स ने मुझे रिक्वेस्ट किया इसलिए मैं इसका एक वीडियो सिंपल सा वीडियो बना रहा हू तो कॉशन ऑप्शनल है यह सोच के छोड़ने देना क्योंकि इस बार CBSC के जो पैपर्स में यह भी बताया गया है कि यह जो ऑप्शनल कॉशन है यह भी एक्जाम में आपको पुछे जाएंगे तो सबसे पहले हम इस कॉशन को थोड़ा समाझ लेंगे यह बताना है यह वेरिफाई करना है कि जो कॉबिक पॉलिनोमल आपके सामने है क्योबिक पॉलिनोमल क्या है आप नाइंध कलास में पढ़ चुके हैं तो उसके साथ जो जो नमबर्स दे गए हैं जैसे टू है या वन बाई टू है या माइनस टू है जो भी है वन बाई टू वन और माइनस टू या जैसे दूसरे में आपके पास है टू वन और वन यह सब जो है इसके जिरोज हैं तो यह हमें वेरिफाई करना है उसके बाद also verify the relationship between the zeros and coefficient in each case और उनके जो relationships, जो polynomials के जो roots हैं, उनके जो relationships हम पहले भी पढ़ चुके हैं exercise 1.2.123 में हैं तो वही zeros जो यहाँ पे relationships जो है sum of the roots या जो sum of the roots pairwise भी और product of the roots जो हम पढ़ रहे थे जो शुरू से आप पढ़ते हैं minus b by a, c by a, जो यह formula हैं उसको हमने यहाँ पे देखना है कि क्या सच में यह जो इनके zeros हैं तो यह satisfy होना चाहिए तो वही हम आगे देख रहे हैं, मैं first part को यहाँ करने के कुश्च कर रहा हूँ आपके सामने जो polynomial cubic है, 2x cube plus x square minus 5x और plus 2 है, तो इसमें हमें क्या करना है, इसमें हमें देखना है कि जो one by two है या one है, या minus two है, क्या ही इसको satisfy करते हैं, अगर यह satisfy करते हैं तो फिर हम कह सकते हैं कि हमने verify कर दिया कि यह इसके zeros हैं, और उसके बाद उनके जो relations को भी हमने आगे जो relationships, जो roots के हैं उसको भी verify करना है तो सबसे पहले जो आपका polynomial आपके सामने है, now for zeros putting the given value, अब हमें जो value alongside दिया गया है, हमने उनको यहाँ पर put करना है अब P for polynomial जो X है, X के जगा पर पहले case में हमें 1 by 2 लेना है, तो जहाँ जहाँ X है उस place उनको replace करेंगे हम किस से 1 by 2 से, तो देख सकते हैं यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, जगा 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 जहाँ X है वहाँ पर हम 1 by 2 ले रहे हैं, तो plus 2 के साथ कुछ नहीं है यह, उसको हम वैसे ही रखते हैं, तो 2 into 1 by 2 का cube, 1 by 2 का cube means 1 को अगर 3 बर multiply करेंगे तो 1 ही आएगा, 2 का cube जो है 8 हो जाता है, इसलिए 2 into 1 by 8, 1 by 2 का square means 1 का, 1 को जितने बर multiply करो 1 रहेगा, 2 का square means 4, 1 by 4, तो 5 into 1 by 2 means वही, 5 से 1 को multiply किया, तो minus 5 1 is a 5 upon 2, plus 2 वैसे ही, तो यहां से जब हम 2 से 8 को जब हम यहां से cancel करेंगे, तो 2 fours are 8, इसलिए 1 by 4, यहां 1 by 4 वैसे ही, minus 5 by 2 भी और 2 भी वैसे ही, तो जब हम इसको हाल करेंगे, तो यहां से आप सीधे direct LCM निकाल के भी कर सकते हैं, इन इन सब का LCM निकाल सकते हैं, यहां इन्होंने shortcut कर दिया, अब सीधे इनका LCM निकाल की गया, इनको हल कर सकते हैं, LCM से कैसे निकलेगा, तो यह आप पहले भी कर चुके हैं, तो चलो मैं यहां से आपको फिर से थोड़ा सा revise कर देता हूं, इन सब का 2, 4, 4, 2 जो है, इनका LCM जो आजाएगा हो, 4 आजाएगा, जब 4, यहां 4, यहां 2, और इन बाए 1 है, इसका LCM निकालेंगे तो क्या आजाएगा, 4 आजाएगा, तो 4, 4, 1 जा 4, पलस फिर से 4, 1 जा 4, उसके बाद, 5 है तो 2 है तो अगर 5, 2, 0, 10 माइनस में है तो माइनस, और पलस 2 आपके पास है तो 4, 4, 2, 0, 8 आजाएगा, तो इस तरह के से 1 पलस 1, 2, 2 ते 8, 10 माइनस, 10 अपान, 4, 10 और 10 कैंसल, एक्वाल तो 0 आजाएगा, तो यहां से थोड़ा इन्होंने शाटकट कर दिया, तो इसका जो एक्स्प्लैन, जो है एक्स्प्लैनेशन में यहां पर आपको दे रहा हूं, खो यहां से सैटेसफाई हो गया, कि 1 by 2 जब हम एक्स की जगह पर पुट करेंगे, सबस्च्चूट करेंगे, तो वैल्यू जिरो आ जाता है, यहां आप देख सकते हैं, तो यहां पर जिरो आ गया, तो नेक्स्ट जब हम P और उसके एक्स की जगह पर वन पुट करेंगे, तो एक्सी तरफिय से सैम वैए में, एक्साइब आपने यह भी वही करना है, जहां जहां एक्स है वहां वन, जब क्यूब है, एक्स की जगह, तो क्यूब स्कैर, तो वन का जो भी है, मल्टिप्लाई करो, जितने बार ऊट्टू, तू थरी, जितना भी करना है, तो वन ही आए तो यह आप और यह पार्ट यहां तक आपको समझा गया अच्छे से थार्ड में जब हम पुट करेंगे X के जगा माइनस टू तो 2 X के जगा माइनस टू पुट किया यहां पे माइनस टू फिर से यहां पे माइनस टू फिर से प्लस तो माइनस माइनस 4208 ऐसे आ जाएगा इसलिए डारेक्ट यहां से माइनस 8 आपका लिख दिया है तो 4 क्योंकि 2 यह वाला पॉर्शन जो है 4 माइनस 2 इंटो माइनस 2 अभी आपने यहां देखा प्लस 4 आ रहा है इसलिए यहां प्लस 4 तो माइनस प्लस 42010 और 2 का 2 तो यहां माइनस 16 हो गया यहां पे भी 10, 4, 14, 12, 16 तो 16 माइनस 16 यह तो फिर से 0 अब यहां सब देख सकते हैं कि 1 बाइ 2 डाल के भी देखा हमने इस क्यूबिक पॉलिनमल में 1 डाल के भी और माइनस 2 डाल के भी तो हमें यह पता चल गया कि सब तीनों केसिज में अंसर हमें 0 आ रहा है इसलिए हम कह सकते हैं 10, 1 बाइ 2, 1 and माइनस 2 are the 0s लादा गिवन पॉलिनमाल पी और एकस जो पॉलिनमाल आपका पी एकस है उसके क्या हैं 0s है अब हमें वैरिफाई करना इनके रिलेशन्शिप को अब देखो यहां पर आपके पास है यह आपका पॉलिनमल है यह जो आपका इसका जनरल जो पाम है वो यह है एक्स Q प्लस B X स्केर प्लस C X प्लस D क्यूबिक पॉलिनियमल का तो A हमारे पास देख सकते हैं यहां पे 2 है इस केस में इस पॉलिनियमल में B 1 है C माइनस 5 है और D आपका 2 है तो अब जाओ फार्मॉला आपके साथ साथ के सामने है यहां पे इस में इस Q में आपके सामने है A 1 बाइ 2 अलफा अलफा बीटा और गामा में हम इसको यूज़ करते हैं अलफा 1 बाइ 2 बीटा 1 और गामा माइनस 2 है अब देखो सम आपदे 0 अब सब को पता है माइनस B बाइ A है यह आप पॉलिनॉमल के स्टार्टिंग से बढ़ते है तो वही यहां किया है अलफा पलस बीटा पलस गामा जो है माइनस B बाइ यह है अब B जो है आपके सामने है देखो one के बराबर और a आपके पास है जो alpha minus b भाई ये a आपके सामने two है b आपके सामने one है तो वही हम यहाँ पर put करेंगे alpha plus beta plus gamma के जागा पर हम क्या डाल रहें यहाँ देख सकते हैं minus b आपका b one है इसलिए one minus का minus जो फार्मूला है तो minus one upon two क्योंकि a आपको यहाँ पर two है इसलिए one by one by two यहाँ से भी और one by two यह आपका यह वाला है alpha बीटा के जागा one और gamma के जागा minus two इसको भी put किया तो यह one by two है यहाँ से one by two और इसको किया तो minus one जब हम इसको भी हल करेंगे यह इसके साथ हाल करेंगे अच्छे से तो मैं कार की दिखाता हूँ आपको यहाँ पर तो यहाँ से भी answer one by two ही आएगा तो one by जब हम one by two पलस one करते हैं आप सब जानते हैं इसके नीचे one है one plus two by two means three upon two है जो three upon two आपका आएगा यह यह वाला portion यह three upon two के बरावर है तो जब हम three upon two जो आपके पास है इस three upon two को हम क्या करते हैं three upon two और फिर बजगे माइनस two इसके नीचे one जब हम इसको हल करेंगे तो किसके बरावर आएगा यह three minus four two two zero four cross multiply करके देखते हैं two one zero two इसको भी जब हम हल करते हैं minus two से जब निकालते हैं तो यहां से भी आपका one by two ही आना चाहिए minus two minus one by two minus one ठीक है क्योंकि minus b भी यह है तो यहां से आपका यह question आजाएगा minus one by two minus आपका formula का है one by two इदर से भी तो one by two यहां से भी दोनों clear है तो इस तरह किसी को भी आप समझ सकते हैं next आपका जो है जो pair wise जब हम करते है alpha बीटा पलस बीटा गामा पलस गामा अलफा जो pair wise जब हम लेते हैं उसका formula है c by a तो c आपके सामने अभी आपने देखा c क्या है यह देखो c आपके सामने है minus 5 a आप क्या है 2 तो इसी को हम यहां सबस्चूट करेंगे देखो minus 5 आपन 2 तो alpha जो आपका 1 by 2 है बीटा आपका 1 है तो इसको multiply फिर पलस बीटा 1 है गामा आपका minus 2 है इसको plus फिर आपका minus 2 है और 1 by 2 आपका alpha है तो इस सब को जब हम हल करेंगे minus 5 by 2 यहां से रहेगा इसको भी हल कर लो यह same आपका multiply है तो 1 by 2 आजाएगा minus आपका है minus 2 बाइ 2 तो minus 1 क्योंकि minus 2 into 1 by 2 means 2 और 2 cancel यहां से minus 1 आपका आजाएगा इसके जगा पिए minus 1 दिखा है जब हम इनको हल करेंगे तो फिर से minus 5 upon 2 minus 5 upon 2 बराबर आजाएगा same तो third आपका है product of the zeros product of the zeros आपका फर्मूला आप सब जानते है minus d by a है minus d by a तो d का फर्मूला d की जो value है आपके पास यहां पे है और 2 है a आपका भी यहां से भी 2 है तो दोनों 2 है same to same यहां से हम देख सकते है minus d by a minus 2 by 2 तो minus 2 by 2 cancel minus 1 रह गया तो alpha into beta into gamma फिर वही 1 by 2 into 1 into minus 2 को जब हम हल करेंगे तो यह आजाएगा 1 1 by 2 into 1 means 1 by 2 multiplied by minus 2 यह और यह cancel minus 1 तो यह भी यहां से भी same to same आपका बराबर आजाएगा minus 1 minus 1 यहां पर भी minus 1 है minus 1 तो इस तरह के से thus the relationship between the zeros and coefficients are verified इस तरह के साम same जो जिटो बिल्कुल second part भी आप इसी तरह के से हल कर सकते हैं तो उसको हम next